पूजागली रेसिपी में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं थाली पीड जो मारिष्टन डिस है पर आज इसे हम कुछ अलग तर से बनानी वाले हैं थाली पीड बनाने के लिए आज हम ककड़ी का इस्तिमाल करने वाले हैं ककड़ थाली पिट बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम ककड़िया ले ली है अब हमें इसका छिलका निकाल कर इसे कद्दू कस कर लेना है ककड़िया पूरी तरह कद्दू कस हो गई है अब हमें इसे बर्तर में ट्रांसपर कर लेंके अब हमें लसुन, मिर्ची, अद्रक और कड़ी पता को हमें विक्सर में पीस लेना है अद्रक लसुन, कड़ी पता और मिर्ची का पेस्ट तैयार हो गया है आप इसमें हरी मिर्च ना डालना चाहिए तो लाल मिर्च कभी इस्तमाल कर सकते हो और अब हमें कदुकस किये हुए ककडियों में ले गए सारी सामगरियों को डाल कर अच्छे से मिला लेना है स्वाध अनुसार नमक मिलाना है सारी सामगरिय इसमें अच्छे से मिल गई है अब इसमें हम थोड़ा पानी डाल कर इसे पतला बना लेंगी इसका हमें मीडियम पेस्ट बनाना है गैस में फ्राइपेन रखे उसे गरम करने के लिए रखेंगे फ्राइपेन गरम हो गया है अब हम इसमें तेल लगा लेंगे फ्राइपेन में अब पेस्ट नलकर हमें इसमें पैडा लेंगे गैस को हमें दीमी आज मेर अपना है ताकि यह जले नहीं अब इसके पर हम थोड़ा तेल डालेंगे और दोनों तरफ से अच्छे से सेखनी के लिए रखेंगे एक तरफ से अच्छे से सिख गया है अब हम इसे पलट कर दूसरे साइट भी अच्छे से से शेख लेंगे इसमें से बहुत अच्छी सुगंदारी है यह खाने पे उतना ही टेस्टी है आप इसे जरूर बनाएए और मुझे बताएए यह आपको कैसे लगी हमारी ककणी से बनाएए हुई थालिपेड रेडी हो गई है इसे मेरे टमाटर की चतनी के साथ साथ यह बहुत टेस्टी लगती है इसे आपको अण्य चतनी के साथ भी खा सकते हैं आपको मेरी रेसी पी पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेर अपनिवाद